Welcome to INEXT exam. आज है 31 मार्च 2023 और 31 मार्च 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय शून्य अपशिष्ट दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 23 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय शून्य अपशिष्ट दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अपशिष्ट का मतलब होता है वेस्ट और शून्य का मतलब जीरो, यानी कि जीरो वेस्ट। तो संयुक्त राष्ट्र का एक डेटा है, इस डेटा के अकॉर्डिंग प्रतिदिन 2.24 अरब टन नगरीय कचरा उत्पन्न होता है। इस कचरे को कम करने और टिकाऊ उत्पादन का उपभोग नीतियों को बढ़ावा देने के लिए हर साल 23 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय शून्य अपशिष्ट दिवस मनाया जाता है। अच्छा, 1 मार्च को शून्य भेदभाव दिवस मनाया गया। 3 मार्च को विश्व वन्यजीव दिवस मनाया गया। 4 मार्च को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस और विश्व मोटापा दिवस मनाया गया। 6 मार्च को विश्व टेनिस दिवस मनाया गया। 8 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस और नो स्मोकिंग डे मनाया गया। 9 मार्च को विश्व किडनी दिवस मनाया गया। 10 मार्च को सीआईएसएफ का चौवनवां स्थापना दिवस मनाया गया। 14 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय गणित दिवस और अंतर्राष्ट्रीय पाई दिवस मनाया गया। 15 मार्च को विश्व उपभोक्ता अधिकार दिवस मनाया गया। 16 मार्च को राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस मनाया गया। 17 मार्च को वर्ल्ड स्लीप डे मनाया गया। 18 मार्च को वैश्विक रिसाइकलिंग दिवस मनाया गया। 20 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय प्रसन्नता दिवस और वर्ल्ड ओरल हेल्थ डे मनाया गया। अच्छा, 20 मार्च को ही विश्व गौरैया दिवस भी मनाया गया। 21 मार्च को अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस, नस्लीय भेदभाव के उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया। 22 मार्च को विश्व जल दिवस मनाया गया। 23 मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया गया। 24 मार्च को विश्व क्षय रोग दिवस मनाया गया। 25 मार्च को अजन्मे बच्चों का अंतर्राष्ट्रीय दिवस मनाया गया और 27 मार्च को विश्व रंगमंच दिवस मनाया गया। तो मार्च में अब तक इतने इंपॉर्टेंट डे मनाए गए हैं, ये आपको याद रखने हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो।
आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में आर्टन कैपिटल द्वारा जारी पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में कौन शीर्ष पर रहा? तो आर्टन कैपिटल ने अभी पासपोर्ट इंडेक्स 2023 जारी किया है, इसमें यूएई टॉप पर है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। यूएई फर्स्ट पे है, स्वीडन सेकंड पे है और जर्मनी थर्ड पे है। अच्छा, अपना देश भारत इसमें 144वें नंबर पे है। लास्ट ईयर इंडिया 138वें नंबर पे था, लेकिन अब अपना देश भारत 144वें नंबर पे है, यानी कि इंडिया का मोबिलिटी स्कोर अब कम हुआ है। अब यूएई टॉप पर है, तो ये है मैप में यूएई। यूएई की कैपिटल क्या है? Abu Dhabi. UAE की करेंसी क्या है? यूएई दिरहम। और यूएई के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? मोहम्मद बिन ज़ायद अल नहयान। अच्छा, अभी सबसे बड़ी विदेशी एयरलाइन के रूप में एमिरेट्स एयरलाइन उभरी है। यूएई के डेजर्ट फ्लैग 8 अभ्यास में भारतीय वायुसेना ने पार्टिसिपेट किया है। यूएई के प्रधानमंत्री ने अल मिनहाद शहर का नाम बदलकर हिंद शहर कर दिया है। और आर्टन कैपिटल द्वारा जारी दुनिया के सबसे मजबूत पासपोर्ट की लिस्ट में लास्ट ईयर भी यूएई टॉप पर रहा था। इतना आप यूएई के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने आंध्र प्रदेश के काकीनाडा में क्षेत्रीय स्तर पर खोज और बचाव अभ्यास का संचालन किया है? तो अभी इंडियन कोस्ट गार्ड ने आंध्र प्रदेश के काकीनाडा में क्षेत्रीय स्तर पर खोज और बचाव अभ्यास का संचालन किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब इंडियन कोस्ट गार्ड, इसकी स्थापना कब हुई? 1977 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे डायरेक्टर जनरल कौन है? वी एस पठानिया। कौन है? V S Pathania. Next question है, हाल ही में जे ट्वेंटी आपदा जोखिम न्यूनीकरण कार्य समूह की बैठक कहाँ शुरू हुई है? तो जे ट्वेंटी आपदा जोखिम न्यूनीकरण कार्य समूह की बैठक अभी गुजरात के गांधीनगर में संपन्न हुई। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटीज रैंकिंग 2023 के अनुसार एशिया में सबसे अधिक प्रतिनिधित्व वाला देश कौन सा है? तो क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटीज रैंकिंग 2023 के अकॉर्डिंग एशिया में सबसे अधिक प्रतिनिधित्व वाला देश है चाइना। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब चाइना, तो ये है मैप में चाइना। चाइना की कैपिटल क्या है? बीजिंग। चाइना की करेंसी क्या है? रेनमिनबी। और चाइना के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? जी जिनपिंग। अभी स्वनिर्मित अरबपतियों में चाइना टॉप पर रहा। चाइना की संसद में नए प्रीमियर के रूप में ली कियांग को नामित किया गया।
चीन ने संचार उपग्रह झोंगसिंग 26 का प्रक्षेपण किया। चीन ने अमेरिका में अपने दूत चिन गांग को नया विदेश मंत्री बनाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में प्रोजेक्ट आकाश तीर के तहत रक्षा मंत्रालय ने किसके साथ समझौता किया है? तो प्रोजेक्ट आकाश तीर के तहत अभी रक्षा मंत्रालय ने बीईएल यानी कि भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड के साथ समझौता किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। अब बीईएल इसकी स्थापना कब हुई? 1954 में। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? बेंगलुरु में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे एमडी कौन है? भानु प्रकाश श्रीवास्तव। कौन है? भानु प्रकाश श्रीवास्तव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने पथश्री और रास्ताश्री यानी कि पथश्री रास्ताश्री परियोजना का शुभारंभ किया है? तो पश्चिम बंगाल की चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी ने पथश्री रास्ताश्री परियोजना का शुभारंभ किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। इसमें क्या है, पश्चिम बंगाल के 22 जिलों में 12,000 किलोमीटर सड़कों का निर्माण करके बुनियादी ढांचे को मजबूत करने और गांव से संपर्क बढ़ाने पर जोर दिया गया है। अब पश्चिम बंगाल, तो ये है मैप में पश्चिम बंगाल। पश्चिम बंगाल की कैपिटल क्या है? कोलकाता। और कोलकाता है हुगली नदी के किनारे स्थित। पश्चिम बंगाल की चीफ मिनिस्टर है ममता बनर्जी। और पश्चिम बंगाल के अभी नए गवर्नर कौन बने हैं? सीवी आनंदा बोस। अच्छा, पश्चिम बंगाल में केंद्र से पोस्ता की खेती की अनुमति का आग्रह किया। पूर्व डीजीपी बीरेंद्र सिंह को पश्चिम बंगाल का मुख्य सूचना आयुक्त नियुक्त किया गया। प्रधानमंत्री मोदी ने कोलकाता में राष्ट्रीय जल और स्वच्छता संस्थान का उद्घाटन किया। पश्चिम बंगाल सरकार ने निजी भूमि पर लघु खनिज खनन की अनुमति दी है और सीवी आनंद बोस ये पश्चिम बंगाल के नए गवर्नर बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य की कांगड़ा चाय को यूरोपीय जीआई टैग मिला है? तो कांगड़ा चाय ये हिमाचल प्रदेश की है और इसको अब यूरोपीय जीआई टैग मिल गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। 2005 में इसे इंडियन जीआई टैग मिला था, अब इसे यूरोपीय जीआई टैग भी मिल गया है। यूरोपीय जीआई टैग मिलने का फायदा यह है कि अब इसकी एंट्री यूरोपियन मार्केट में भी हो जाएगी। अब हिमाचल प्रदेश, तो ये है मैप में हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? शिमला। हिमाचल प्रदेश की चीफ मिनिस्टर कौन है? सुखविंदर सिंह सुक्खू। और हिमाचल प्रदेश के गवर्नर कौन है? शिव प्रताप शुक्ला। अच्छा, ऑर्गेनाइज्ड लिकोरिस यानी कि मुलेठी की खेती करने वाला भारत का पहला राज्य हिमाचल प्रदेश बना है। न्यायमूर्ति सबीना को हिमाचल प्रदेश के हाई कोर्ट का कार्यवाहक मुख्य न्यायाधीश नियुक्त किया गया। हिमाचल प्रदेश ने 25 जनवरी को अपना तिरपनवां स्थापना दिवस मनाया है। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री ने सुखाश्रय सहायता कोष को लॉन्च किया है।
और हिमाचल प्रदेश में दुनिया का सबसे ऊँचा मतदान केंद्र टसीगंग बना। अच्छा, हिमाचल प्रदेश में ग्रेट हिमालयन नेशनल पार्क है, पिन वैली नेशनल पार्क है, थिर गंगा नेशनल पार्क भी हिमाचल प्रदेश में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में फूलंगे नामक पुस्तक का विमोचन हुआ है, इसे किसने लिखा है? तो इसे लिखा है लेखनाथ छेत्री ने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। एक्चुअल में ये जो फूलंगे पुस्तक है ये मूल रूप से एक नेपाली उपन्यास है। अब इसका इंग्लिश वर्जन दार्जिलिंग के लेखक लेखनाथ छेत्री ने लिखा है। अच्छा, अभी डॉक्टर एस ए हसन के द्वारा लिखी गई पुस्तक वार एंड वुमेन का विमोचन किया गया। रचना विश्वास ने Vipin the man behind the universe नामक पुस्तक लिखी है। डॉक्टर ज्ञान चतुर्वेदी द्वारा लिखित उपन्यास पागल खाना को व्यास सम्मान 2022 के लिए चुना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज कौन बने? तो टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज बने हैं बांग्लादेश के साकिब अल हसन। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं साकिब अल हसन, ये टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सबसे ज्यादा विकेट लेने वाले गेंदबाज बने हैं। इन्होंने टिम साउदी का रिकॉर्ड तोड़ा है। अच्छा, अभी भारत के लिए सबसे कम गेंद में 50 विकेट लेने वाले गेंदबाज अक्षर पटेल बने। महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में सर्वाधिक विकेट लेने वाली खिलाड़ी शबनीम इस्माइल बनी है। छठी बार महिला टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का खिताब ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। और टेस्ट क्रिकेट में सबसे ज्यादा छक्के लगाने वाले बल्लेबाज बेन स्टोक्स बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में शेख मंसूर बिन जायद अल नहयान किस देश के नए उपराष्ट्रपति बने? तो शेख मंसूर बिन जायद अल नहयान ये यूएई के नए उपराष्ट्रपति बने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। आप इमेज में देख लीजिए, ये हैं शेख मंसूर बिन जायद अल नहयान, ये यूएई के नए उपराष्ट्रपति बने। अच्छा, अभी हमजा यूसुफ स्कॉटलैंड के प्रथम मंत्री चुने गए। नेपाल के तीसरे उपराष्ट्रपति राम सहाय प्रसाद यादव चुने गए। शेख अहमद नवाफ अल अहमद अल सबा को कुवैत का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया। शेख मोहम्मद बिन अब्दुल रहमान अल थानी को कतर का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया। वान थुओंग ये वियतनाम के नए राष्ट्रपति बने हैं और बोला टिनुबू ये नाइजीरिया के नए राष्ट्रपति बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 23 मार्च को किस राज्य का स्थापना दिवस मनाया गया? तो अभी राजस्थान का स्थापना दिवस 23 मार्च को मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आपको पता है एरिया के बेस पर राजस्थान भारत का सबसे बड़ा राज्य है। अब राजस्थान तो ये है मैप में राजस्थान। राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर। राजस्थान के चीफ मिनिस्टर कौन है? अशोक गहलोत। और राजस्थान के गवर्नर कौन है? कलराज मिश्र। अभी भारत की पहली व्यवहार प्रयोगशाला जयपुर में स्थापित की जाएगी। एमएसएमई औद्योगिक प्रदर्शनी और मेले का उद्घाटन कोटा में हुआ है।
अठारहवीं विश्व सुरक्षा कांग्रेस जयपुर में आयोजित की गई। कोटा में विज्ञान केंद्र और तारामंडल का निर्माण किया जाएगा। भारतीय सेना के दक्षिण पश्चिमी कमान द्वारा शत्रुनाश अभ्यास का आयोजन राजस्थान में किया गया। अच्छा, राजस्थान में सरिस्का नेशनल पार्क है, रणथंभौर नेशनल पार्क है, केवलादेव घना पक्षी विहार है और मुकुंदरा हिल टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में बीसीसीआई ने टाटा आईपीएल 2023 के लिए किसे अपना आधिकारिक भागीदार बनाया है? तो अभी बीसीसीआई ने टाटा आईपीएल 2023 के लिए अपना आधिकारिक भागीदार हर्बालाइफ को बनाया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब बीसीसीआई यानी कि board of control for cricket in India, इसकी स्थापना कब हुई? 1928 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? रोजर बिन्नी। कौन है? रोजर बिन्नी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पहले इंटरनेशनल क्वांटम कम्युनिकेशन कॉन्क्लेव का आयोजन किस शहर में किया गया? तो इसका आयोजन नई दिल्ली में किया गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सड़क और परिवहन प्रणाली पर भारत रूस वर्किंग ग्रुप की बैठक कहाँ शुरू हुई है? तो सड़क और परिवहन प्रणाली पर भारत रूस वर्किंग ग्रुप की बैठक नई दिल्ली में शुरू हुई। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में हमजा यूसुफ किस देश के प्रथम मंत्री चुने गए? तो स्कॉटलैंड के प्रथम मंत्री चुने गए हमजा यूसुफ, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा, मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज्यादा से ज्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीजें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के एनजीओ तपोवन को चिल्ड्रन चैंपियन अवार्ड से सम्मानित किया गया? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर Indresh आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए।
आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। INEXT exam always with you. Thanks for watching.